Hello and welcome to Desi Pataka. As always मैं हूँ आराधना आपके साथ। दोस्तों बिग बॉस सीजन 13 वीकेंड का वार सलमान आएँगे, लगाएँगे घर वालों की क्लास। वेल, दोस्तों, हम आपको बताएँगे हमारे इस वीडियो में कि वीकेंड का वार में कौन कौन से घर वालों की सलमान खान क्लास लगाएँगे, किस किस पर चिल्लाएँगे, किस किस पर गुस्सा करेंगे और किसको सपोर्ट करेंगे, कौन सा घर वाला घर से बेघर होगा और साथ ही सिद्धार्थ शुक्ला के साथ कौन सा नया दाव खेलने वाले हैं बिग बॉस। बहुत सारी खबरें हमारे पास हैं जो हम आपको हमारे इस वीडियो में बताने वाले हैं। लेकिन हम आपको पहले बता दें कि सलमान खान शनिवार के एपिसोड में आपको बहुत ही खराब मूड में नजर आने वाले हैं, जहाँ पर वो अरहान की क्लास लगाने वाले हैं। वो अरहान को काफी ज्यादा सुनाएँगे और अरहान के बहुत बड़े राज को रश्मि के सामने खोल कर रख देंगे कि अरहान शादीशुदा है और इनके एक बच्चा भी है। और साथ ही साथ हम आपको ये भी बता दें कि अरहान की एक एक्स गर्लफ्रेंड ने अरहान के ऊपर धोखाधड़ी का आरोप भी लगाया है। हो सकता है सलमान उस बात का भी खुलासा कर दे। अरहान पहले बहुत ही गरीब घर से बिलोंग करते थे, बाद में उन्होंने किसी तरह अपने पैसे कमाकर इमेज बनाई है। लेकिन सलमान आपको शनिवार के एपिसोड में अरहान की क्लास नहीं, उसकी धज्जियाँ उड़ाते हुए नजर आएँगे। वहीं दोस्तों, बहुत अलग एक चीज होने वाली है जो आज तक दबंग खान ने नहीं की है, और वो लगाएँगे सना की क्लास। यस, शहनाज गिल की क्लास लगाते हुए नजर आएँगे सलमान। शहनाज पर बोलते हुए नजर आएँगे कि जो कुछ भी उन्होंने रश्मि के साथ लड़ाई में किया है वो गलत है और सलमान उसको कतई सपोर्ट नहीं करेंगे। ये सुनकर सना हैरान हो जाएगी, क्योंकि ऐसा पहली बार होगा कि शहनाज गिल की सलमान क्लास लगाएँगे। वैसे दोस्तों, शहनाज दिल की बुरी इंसान नहीं है। जब भी देखा गया कि कोई प्रॉब्लम में है, कोई दुखी है, तो शहनाज ने हमेशा उसकी तरफ प्यार का हाथ बढ़ाया है और शहनाज एक अच्छी दोस्त हैं, अपने दोस्तों के लिए वो हमेशा खड़ी रहती हैं। हम आपको सिद्धार्थ के बारे में बता दें, सिद्धार्थ की हालत काफी ज्यादा खराब है। बिग बॉस ने उनसे कहा भी कि अगर वो चाहें तो बाहर जाकर प्रॉपर मेडिकल ट्रीटमेंट ले सकते हैं, लेकिन सिद्धार्थ ने मना कर दिया कि वो बाहर नहीं जाना चाहते हैं, वो घर के अंदर ही रहना चाहते हैं। एक और बड़ी खबर हम आपको बता दें, बिग बॉस के मेकर्स ने अरहान और आ, अरहान खान को और रश्मि देसाई को दो करोड़ रुपए ऑफर किए हैं बिग बॉस के घर के अंदर शादी रचाने के लिए। और अगर रश्मि देसाई ऐसा कर लेंगी ना तो सच में उनकी इमेज बहुत ज्यादा खराब हो जाएगी, क्योंकि बिग बॉस के घर के अंदर की शादी असल शादी एक्चुअली में मानी जा ही नहीं सकती। शादी हम लोगों के देश की एक बहुत ही खूबसूरत, उसको उसी तरह से करना चाहिए, पूरे रिचुअल्स, पूरे रस्म रिवाज के साथ करना चाहिए। एनीवे, उसके अलावा एक और वाइल्ड कार्ड एंट्री घर के अंदर शनिवार को होगी और वो होंगे विकास गुप्ता। विकास गुप्ता घर के अंदर जाने वाले हैं कल। विकास से सलमान पूछेंगे कि according to Vikas who is the game changer of the house, और विकास नाम लेंगे शहनाज गिल का। <coughs> और उसी के साथ दोस्तों, विकास से सलमान ये भी पूछेंगे कि आप किसको जाकर टारगेट करने वाले हैं। विकास का एक ही जवाब होगा कि जो मुझे टारगेट करेगा, जो मुझसे भिड़ेगा, मैं उसको नहीं छोड़ूंगा।
और दोस्तों, इसी के साथ साथ हम आपको अब ये भी बता दें कि मर्दानी की स्टार कास्ट यानी कि रानी मुखर्जी अपनी मूवी को प्रमोट करने के लिए बिग बॉस के मंच पर आएँगी शनिवार को और घर से शनिवार को कोई भी इविक्शन नहीं होगा। तलवार दो लोगों पर लटक रही है, हिमांशी और शेफाली पर। और दोस्तों, पारस को घर से बाहर निकालना बिग बॉस के मेकर्स की एक बहुत बड़ी चाल मानी जा सकती है। ऐसा लगने लगा है अब कि इविक्शन भी बिग बॉस फिक्स कर रहे हैं, क्योंकि अगर पारस नॉमिनेशंस के हिस्से में थे, पारस नॉमिनेट हुए थे तो हो सकता था कि इस बार शायद पारस बेघर हो जाते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम भी उनको वोट्स काफ़ी कम मिले थे। पारस को बचाने के लिए उसकी उंगली की वजह से बिग बॉस के मेकर्स ने उसे घर से बाहर फेंक दिया। वेल, दोस्तों, आपका क्या कहना है इस बार कौन होना चाहिए घर से इविक्ट? और साथ ही साथ सिद्धार्थ शुक्ला की खराब तबीयत के लिए अपनी बेस्ट विशेज उन तक ज़रूर पहुंचाएँ। ज़रूर कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें लिखें। ये भी लिखें कि सिद्धार्थ से आप कितना प्यार करते हैं और आपके अकॉर्डिंग सिद्धार्थ को इस वक्त कितनी ज़रूरत है आपके प्यार की, क्योंकि उनके चेहरे पे लिखा है कि he is actually in a very bad state of not only mind but also in terms of health. Do write down in our comment section और हमारे इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिग बॉस सीजन 13 की हर एक एक्सक्लूसिव अपडेट जानने के लिए हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना please do not forget. Bye guys.